ज़जर के बेटे रोहित एहलावत ने लंडन में काउंसिलर का चुनाव जीत कर देश और प्रदेश का नाम रोशन किया है ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी हरियान भी ने इंगलेंड की धर्ती पर काउंसिलर का चुनाव जीता हो ब्रिटेन में रिशी सुनक के नेत्रित्व वाली सप्ताधारी कंसर्वेटिव पार्टी के नेता रोहित एहलावत ने काउंसिल के चुनाव में बड़ी जीत हासल की रोहित ऐसे पहले हरियानवी है जिन्होंने इंगलेंड में किसी भी तरह के चुनाव में जीत की पता का फेहराई हो हाला कि इंगलेंड के अलग-अलग संसद्य क्षेत्रों से कई भारतिय चुनाव जीत चुके हैं लेकिन अब तक किसी भी हरियानवी को संसद या काउंसल के चुनाव में जीत नसीब नहीं हुई थी लंडन से फोन पर बागचीत में रोहित ने बताया कि कंसर्वेटिव पार्टी का पूरे तेश में निराशा जनक प्रदर्शन रहा है और पिशली बार के मुकाबले 1000 सीट वो हार गए एंटिन कमबेंसी लहर के बावजूद उन्होंने अपने वाड में बड़ी जीत हासल की नमस्कार साथियों मैं रोहित अलावट जैसा आप सभी को पता था कि यह इंगलेंड में काउंसलर का चुनाव लड़ रहा था तो मुझे बड़ी बताते हैं खुशी हो रही कि मैं ये चुनाव आप सभी की दूआओ और आशिर्वात की बुलो मैं उमीद करता हूँ कि मैं आप सभी का मान सम्मान ऐसे ही बड़ाता रहूँगा बहुत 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 धन्यवाद आपको बता दें कि हरियाना के जजड़ जिले के धांदलान गाओं के रोहित एहलावत करीब देड़ दशक से इंगलेंड में रह रहे हैं पहली बार उन्होंने लंडन के साथ लगते लोवर अरली शेहर के हॉगडन वार्ट से चुनाव लड़ा था ये वार्ड लिबरिल डेमोक्रेट्स का गढ़ था साथी इस्ट इंगलेंड के जिस हॉगडन वार्ड से रोहित न चुनाव जीता है उसमें फिलहाल लिबरिल डेमोक्रेट्स पार्टी का कबज़ा था जबकि पहले ये इलाका कंजर्वेटिव पार्टी का गड़ होता था कंजर्वेटिव पार्टी ने किसी गोरे की बचाय भारती अमूल के रोहित पर इसलिए दाओं खेला क्योंकि वो अपने वॉल्ट में भारतिय मूल की लोगों के अलावा गोरे लोगों के बीच भी लोग प्रिये हैं रोहित ने जीत हसल करने के बाद पोन पर अपने पिता से वीडियो कॉल पर बात की उनका आशिरवाद लिया रोहित अहलावत की जीत के बाद अब निश्चित रूप से लंडन में रह रहे हरियान की लोगों के आत्म विश्वास में व्रद्धी होगी अगले कुछ सालों में इंगलेंड की सियासत में हरियानवियों का दबदबा भी बढ़ सकता है जजज़ से जगदी प्राजियान सत्य खबर